हेलो फ्रेंड्स, मैं शिखा एक बार फिर से आपके लिए एक नई रेसिपी लेकर आई हूँ। आज हम बनाएंगे यूपी में स्पेशल सब्जी कड़ी बड़ी की रेसिपी, जो कि यूपी में बहुत ही पॉपुलर है और वहाँ पर कोई भी फेस्टिवल्स आते हैं या फिर कोई भी पूजा पाठ होता है तब ये ज़रूर से बनाई जाती है। इसको अच्छा शगुन माना जाता है। तो चलिए देखते हैं इसकी एक इजी रेसिपी। यहाँ देखिए मैंने दाल भिगोई थी। दाल को हमने लगभग छः घंटे के लिए भिगोया था। उसके बाद इसका पानी अलग करके और इसको पीस लिया है और इसमें हल्के हल्के से दाने रहेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, आप उसको अवॉइड कीजिएगा। उसके बाद हम इस दाल में थोड़ा सा नमक और लाल मिर्च पाउडर डाल लेंगे और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। और ध्यान रखिए कि हमें इसमें कुछ भी नहीं डालना है, खाना सोडा वगैरह कुछ भी नहीं डालना है। साथ ही अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ मैं आपको एक बार और याद दिला देती हूँ कि मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर से शेयर करें। और यहाँ पे देखिए मैंने दही लिया था, दही को अच्छे से फेंट लिया है। यहाँ मैंने आधा गिलास दही लिया था और इसमें मैंने तीन चम्मच ही बैटर डाला है जो दाल का है। इसको हम पहले दही में मिक्स कर लेंगे अच्छे से और जो बचा हुआ बैटर है उससे हम बड़ी बनाएंगे, तो उसको हम एक बार साइड में रख देंगे। और यहाँ पर मैंने एक गिलास पानी डाला है जो दही के साथ मिक्स किया है। आप जितना भी दही की क्वांटिटी रखें उसका डबल आपको पानी इसमें ऐड करना है, क्योंकि ये कढ़ी जितनी खदकती है, जितना इसमें उबाल आता है, उतनी ही ये टेस्टी बनकर तैयार होती है। अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे, जिसमें मैंने नमक डाला है आधा चम्मच, आप स्वाद के अनुसार डालें। और यहाँ पर मैंने कश्मीरी लाल मिर्च डाली आधा चम्मच, और इसमें बहुत ज़्यादा मसाले नहीं डलते हैं। और हमने आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाला है। ये बहुत ही सिंपल बन के तैयार होती है। हम यहाँ पर प्याज और लहसुन का यूज़ नहीं कर रहे हैं, क्योंकि इसमें मोस्टली प्याज लहसुन का यूज़ नहीं होता है। आ, अगर आप करना चाहें तो इस कंडीशन पे आप प्याज और लहसुन डाल सकते हैं। अब हमने यहाँ पर आधा चम्मच सरसों का तेल लिया है, उसमें हमने आधा चम्मच राई का डाला है और आधा चम्मच अजवाइन डाला है। इनको डाल के और जो हमारा दही का बैटर था उसको हमने इसमें डाल दिया है और अच्छे से उबाल आने तक हमको चलाना है। ध्यान रखिए कि हमें गैस का फ्लेम मीडियम रखना है और मीडियम फ्लेम पर ही हमें इसको कंटिन्यू चलाते रहना है, नहीं तो ये फट भी सकती है। अब यहाँ पर जो बचा हुआ बैटर था उसको हम अच्छे से एक बार फेंट लेंगे चम्मच की हेल्प से थोड़ी देर, जिससे ये बिल्कुल स्मूथ हो जाए और ये दाल बिल्कुल हल्की हल्की सी फील होगी। और यहाँ हमने ऑयल ले लिया है एक पैन में और अब हम बड़ियों को इसमें डाल देंगे।
यहाँ पर मैं बहुत ज़्यादा बड़े साइज़ की बड़ी नहीं बना रही हूँ, नॉर्मल साइज़ की ही बना रही हूँ। लेकिन जो यूपी में ट्रेडिशनल तरीके से बनाई जाती है वो काफ़ी बड़ी बड़ी बड़ियाँ तोड़ी जाती हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर साइज़ छोटा ही रखा है और इनको हम लो फ्लेम पर पका लेंगे जिससे अंदर तक अच्छे से पक जाएं। और ध्यान रहिए, हमें बहुत ज़्यादा गोल्डन नहीं करना है, नहीं तो ये टाइट हो जाएंगी। हमें केवल इनको पकने तक ही रखना है कि इन पे एक लेयर आ जाए गोल्डन, बहुत ज़्यादा नहीं सेकना है। देखिए इस स्टेज पे इनको अलग कर लेना है और इनको यहाँ ऑयल से निकाल कर हमें डायरेक्ट कढ़ी में ही ऐड कर देना है, जिससे ये अच्छे से जो कढ़ी है उसको पी लें और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए। अब हम यहाँ पर तड़का लगा रहे हैं। मेरी कढ़ी को देखो दूसरी फ्लेम पर वो कंटिन्यूस पक रही है लो फ्लेम पर। यहाँ पर मैं चम्मच में तड़का लगा रही हूँ। मैंने एक चम्मच ऑयल लिया है। यहाँ पर मस्टर्ड ऑयल में तड़का लगाया जाता है और मैंने इसमें आधा चम्मच राई डाली है, थोड़ा सा हींग डाला है और एक मिर्च को दो टुकड़े करके वो डाले हैं और इसे अब हम कढ़ी में मिक्स कर देंगे। देखिए कढ़ी बनकर रेडी है। जब आपको लगे कि पैन के चारों तरफ अच्छे से मलाई की तरह ये जमने लग गई है, इट मीन्स कि ये रेडी हो गई है। इस कंडीशन पे हम धनिए पत्ते को बारीक बारीक कट कर लेंगे और इसमें ऐड कर देंगे। धनिए का टेस्ट इसमें बहुत ही अच्छा आता है, तो आप ज़रूर से डालिएगा। साथ ही मैं आपको याद दिलाना चाहती हूँ कि अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं या आप मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें और मुझे सपोर्ट करें और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर से शेयर करें। चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.